भारतीय इतिहास में पहली बार लोकसभा का स्पीकर तय करने के लिए भी चुनाव होगा। इंडिया गठबंधन ने कांग्रेस सांसद K Suresh को स्पीकर पद के लिए अपना प्रत्याशी घोषित किया, जिसके बाद उन्होंने तुरंत ही अपना नामांकन भी दाखिल कर दिया। दूसरी ओर बीजेपी सांसद ओम बिरला ने भी NDA की ओर से स्पीकर चुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। लोकसभा स्पीकर के लिए अब बुधवार को मतदान होगा, जिसमें ये तय होगा कि अठारहवीं लोकसभा के लिए स्पीकर कौन होगा। K Suresh के बारे में बात करें तो वो कांग्रेस पार्टी के सांसद हैं और आठवीं बार जीतकर लोकसभा पहुंचे हैं। K Suresh केरल में कांग्रेस के एक दलित चेहरे के तौर पर जाने जाते हैं। उन्होंने हाल ही में हुए लोकसभा चुनावों में मावेलिक्कारा सीट से आठवीं बार जीत दर्ज की है। उन्होंने पहले भी चार बार इस सीट और चार बार तत्कालीन अदूर निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया है। K Suresh पहली बार उन्नीस सौ नवासी में लोकसभा के लिए चुने गए थे और दो हज़ार नौ से मावेलिक्कारा सीट पर लगातार जीत दर्ज करते आ रहे हैं। दो हज़ार नौ में उन्हें प्रधानमंत्री डॉ मनमोहन सिंह की सरकार में केंद्रीय श्रम और रोजगार राज्य मंत्री के रूप में पदोन्नत किया गया था। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में K Suresh ने सी पी आई के युवा प्रत्याशी अरुण कुमार को दस हज़ार मतों से हराया था, जो राज्य में सबसे कम अंतर था। यह वह निर्वाचन क्षेत्र है जहां सी पी आई एम के नेतृत्व वाले वाम लोकतांत्रिक मोर्चा के पास सभी सात विधानसभा क्षेत्रों का कब्जा है। बता दें कि पहले विपक्षी दलों ने सबसे अनुभवी सांसद के तौर पर K Suresh को अठारहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर न बनाने को लेकर विरोध जताया था और अब सबसे अनुभवी होने के नाते ही विपक्षी दलों ने लोकसभा स्पीकर के चुनाव के लिए K Suresh के नाम पर सहमति बना दी और K Suresh ने नामांकन भी कर दिया है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।